अनलो फ्रेंड्स करें आप सब लोका होपँ आप अप सब थीक हो अब सर्दिया आने वाली है और सर्दिया ने क्या वाली थोड़ी आई चुकिए है और सर्दियों में इस क्रिण ड्राइ我们 होना इसकी पे ग्लो ना होना इसके अना यह तो आफ बात है oko और इस प्रोब्लम की वज़े से हम परिशान हो जाते हैं क्योंकि सर्वियों में यह प्रोब्लम तो हो जाती है आपकी इस्किन को खुबसूरत आप बनाना चाहती हैं तो आज मैं जो DIY आपको यह क्रीम बताऊंगी नाइट क्रीम जिसे लगाएंगे तो आपकी इस्किन ड्राइ भी नहीं होगी जूरिया भी नहीं आएगी और आपकी इस्किन पे जो आप ग्लो चाते हैं वो आपको जरूर मिलेगा तो इस्किन को आप फटा फट से बना लीजे और इसे आपको रोजाना बनाके लगाना है को भी मुश्किल काम नहीं है, तो कैसे बनाना है, इस वीडियो में आप यह जान लीजे, क्योंकि अगर आप नाइट में कुछ लगा के सोंगे, तो आपकी स्क्रीम जो है ना, बोती इमोस्टराइज रहेगी, और पूरी नाइट में आपको स्क्रीम को लगा के सोना है, उससे आ अपको क्या करना है, क्या लगाना है, चली बता देते हैं, तो सर्वियों से इमत घवराईए, मुसम को एंजोय कीजिए, और चली इस क्रीम को देख लेते हैं, कैसे बनी है, यह क्रीम और कैसे बनानी है आपको, तो फ्रेंड्स दूद हम सबके घर में आता है और दूद की जो ऊपर जो मलाई आती है ताजा दूद घर में हमारे आता है उसके मलाई हमें जो है वो लेनी है उसके लिए सबसे पहले आपको दूद को गरम करना है उसके बाद आपको लेना है एक साप सुत्रा कंटेनर ले लेजिए तो इसके इंदर मैं एक चमच मलाई ले रही हूँ ये देखिए तो जैसे दूद हमारा ठंडा होता है तो मलाई जो है न वो ठंडे दूद की आपको मलाई लेनी है चाहें आप गरम दूद की भी ले सकते हैं लेकिन आपको मलाई लेनी है एक चमच और अच्छे से जो मलाई जब आ जाती है न तो अच्छे से जब मलाई अच्छे से आ जाए उसके बाद लेनी है आपको दूद ठंडा हो जाता है जब मलाई जादा आ जाती है उसके बाद पाता है हमारी स्कीन खूबसूरत बनती है तो इसलिए हमें मलाई और लेमन को मिक्स करके अपने स्कीन पर रोज रात को सोने से पहले लगा लेना चाहिए जिसे हमारी स्कीन जो है ना वह भूती सुंदर और खूबसूरत बनती है अगर आप इसे रोज यूज़ करेंगे तो कि मलाई हमारी स्कीन जादा फ़ायदे मंद है एक और इसे ट्राइज कीजिए आपको दो दिन में ही पता चलने लग अगा इक वर, इस जारू ट्राइजनद लगाने से पहले अच्छे से सोने, अब मुझे सोना है इस लिम आपको बता रही हूँ सबसे पहले आपको अच्छे से लिप ऐसे ही आपको इसकिन पर नहीं लगाना है सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छे से वोश कर लेना है और यह देखे मैंने मेकप बिल्कुल भी नहीं किया अच्छे से पूरे फेस को वोश किया है और अपर की तरह करने हैं नीचे की तरफ नहीं करने हैं इस तरह से जैसे मैं दिखा रहे हूं उस तरह से आपको मसाज करने हैं पांस से दस मिनट 10 मिनिट तो जरूरी नहीं है आप अगर 5 मिनिट भी कर लेंगे तो सही रहेगा तो अच्छे से आप पूरे फेस पे मसाज कर लीजिए लिपस पे लगा लीजिए अच्छे से लगाके और आपको नाइट में जो है ना लगाके और फिर सोएंगे तो आपको सुबह आपको पता चलेगा एक दिन में भी आपको पता चलने लगेगा कि मलाई लगाने से हमारी स्किन पर सोप्ट हो जाएगी आपकी स्किन ड्राइब बिल्कुल भी नहीं रहेगी अगर आप नाने से पहले भी लगा लें तो आपकी स्किन काफी ज्यादा सोप् कर दो कर दो पलता कर दो पर लगाईए थोड़ी देर मसाज कीजिए और सुबह अपने हाथ पेरों को गुंगुने पाने से दू लिजे इसे आपके हाथ पेर दोनों सौक्ट हो जाएंगे और ट्राइब बिल्कुल भी नहीं होंगे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कमेर सेर और सब्सक्राइ प्लीज वीडियो मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ